स्वागत आपका मूव मीडिया में आपके साथ मैं हूँ अदिति सेंग एक नज़र डालते हैं अचके अकबारों पे आखिर उनमें आपके लिए क्या है खास जन सता से यूबी में राजनेदी सरगर्मीक में अमिश्यास से मिलेंगे योगी आदित्यानाथ उत्रप्रदेश विधान सबाचुनाफ से पहले भाशपा में मचे घमासान के बीच मुख्य मंत्री योगी आदित्यानाथ ने गुरुवार को दिली में केंद्रिय ग्रहम मंत् अमिश्या से मुलाकात की दो दिवस्य दोरे पर राजधानी पहुंचे योगी आदितिनाद शुक्रवा को प्रधान मंत्री मोदी और भाजपा के अध्यक्ष जेपी नड़ा से भी मुलाकात करेंगे पूर्व कॉंग्रेस नेता जितिन प्रसाद के भाशपा में शामिल होने के एक दिन बाद मुख्य मंत्री योगी आदितिनाद की दिल्ली यात्रा सूबे के मंत्री मंडल वसंगडन में बदलाग की दृष्टी से महतवपून मानी जा रही है मौत के आखड़ों को छुपाने पर विवाद में घिरे हैं नितीश प्रदेश में कोरोना संक्रमन की दूसरी लहर में अब तक हुई मौतों की सरकारी आखड़ा 5450 से जादा ही था लेकिन इसमें एक ही दिन में 73% की व्रद्धी हो गई और यहां बढ़कर 9,429 पहुच गया इस मामने बिहार सरकार के स्वास विभाग के उपर मुक्य सचील प्रत्यक्ष अम्रत ने स्विकारा की आखड़ों में गड़वड़ी हुई है उन्होंने कहा कि मुरत्यकों की गलत संख्या देने वालों के खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी बिहार के विभिन जिलों में भेंजे जाने वाले कोरोना मुरत्यकों के आखड़ में गड़वड़ी की आशंका के मद्दे नज़र 18 मई को राजय सरकार ने जांच कराने क अधालत का सुशान की जीवन पर बनी फिल्म के प्रदर्शन पर रोक लगाने से इंकार दिली उचनेयाले ने कहा कि मरनुप्रान निजात का अधिकार स्विकार नहीं है दिली उचनेयाले ने बॉलिवूट के दिव्यांग अभिनेत शुशान सिंग राजपूच की जिन्गी पर कथित अफ़तार पर अधारित फिल्म की रिलीज पर रोक लगाने से गुरुबार को इंकार कर दिया है अधालत ने कहा कि फिल्म ना तो बायोपिक बताई जा रही से ना ही उसकी जीवन से कुछ हुआ अतथाद इस पर विराम नहीं लगाया रोका नहीं जा सकता नवोध्य टाइम से दिल्ली में बिजली की डिमांड पहुंची 604-99 मेगावाट कोविट के इस दौर में बीए कोविट के दौर में बीस्टी निभारा मैतपूर्ण भूमी का इस बार पीक डिमांड 7000 से 7400 मेगावाट के बीच रहने की संभावना है ऑक्सिजन की सुविधा बढ़ा रही है दिल्ली सरकार अर्विन के जिवा ने ऑक्सिजन डीपो और उत्पात प्लांड का किया दौरा कोरोना की संभावित तीसरी लहर से निपटने की हो रही है तैयारी ती दिल्ली में 57-57 मेट्रिक टन की शमता के तीन ऑक्सिजन चोरिस टैंक स्थापित किये गए हैं ऑक्सिजन के 19 PSS प्लांड त्यार किये गे मुख्यमंत्री ने कहा कि दिल्ली के अगले एक दो दिन में 19 ऑक्सिजन के PSS प्ला दिल्ली का पहला स्मॉक टावर दिल्ली कैबिनेट ने पिछले साल ऑक्टूबर में दी इसके निर्मान की मनजूरी इसके प्रमुक बिंदू जो रहेंगे 20 क्रोड की लागत से बना बनेगा यह स्मॉक टावर इसकी उचाई करीब 25 मीटर है और 40 गुना 40 बग मीटर इसकी चारो तरफ की परिरिदी होगी स्मॉक टावर प्रति सेकिंड एक हजार घन मीटर हवा को शुद करके बाहर निकारेगा इसमें चारो तरफ 40 पंखे लगे हैं जो वायो को शुद कर 10 मीटर की उचाई पर छोड़ेंगे दिली में 2 करोड के पार हुआ कोरोना टेस्ट का आंकड़ा कोरोना के 305 नय मामले 44 मौते 0.41 फीजदी हुआ कोरोना की संक्रम अंदर 24 घंटे में 75,133 जाचे हुई है दिली अब तक कुल 2 करोड 2 करोड 42,178 सेंपल की जाच हुई है जिसमें से ही 75,133 सेंपल की जाच पीसे 24 घंटे में हुई थी ये थी सारी खबरे नवोदिया टाइम से दिली की एक नाजर डालते है पंजाब नवोद नभारे टाइम से पर कहां दफन हो रहे हैं मौत के आंकड़े बिहार के ओडिट किया तो देश में रेकॉर्ड नंबर पर पहुंची मौते देश में गुरुबार को चाने से एक दिन में कुरोना के होने वाली मौतों का आकड़ा 6148 पहुंच गया केंद की ओर से रोजाना जारी होने वाले डेटा में कभी इतनी जादा मौते सामने नहीं आई पतना हाई कोट ने बिहार सरकार से कुरोना से हुई मौतों का आउडिट करने का निर्देश दिया था महरास्ट में साड़े 11,000 मौते हुई महरास्ट सरकार ने राज में कुरोना से एक लासे जादा मौते होने की बात के ही हाले कि यह संख्या जिलास्तर पर जारी आख़ों से कम है उत्राखन ने मौतो का ओडिट हो हाई कोड उत्राखन हाई कोड ने राज्जे से कोरोना में हुई मौतो का ओडिट करने को कहा कोड ने कहा कि दूजी लहर के दौरान कितनी मौते हुई है इसका ओडिट होना चाहिए साथ ही कोरोना जार्च में गडबडी को देखते हुए रिपोर्ट दाखिल करने को कहा गया है पहाड़ी लाकों के घरों में जाकर तीका करने का प्लान बनाने की जरूरत है होम डिलिवरी एजेंट्स को प्रात्मिक्ता के अधार पर लगाई जाएगी वैक्सिन विभाग अमेजन फ्लिपकार्ट जमैटो स्वीगी से करेगा संपर्क उपमुक्मंत्री मनिशी सोत याने स्वाथबा को अमेजन फ्लिपकार्ट जमैटो स्वीगी जैसी ऑनलाइन कंपनियों में से संपर्क करने को कहा गया है जहां पर काम करने वाले डिलिवरी एजेंट्स का वैक्सिनेशन सुनिश्चित करना जरूरी है इस वक डिलिवरी नौवी और ग्यावी के एक्जाम कैंसल मिड़ टम के अधार पर होंगे प्रमोट कोविड-19 को देखते हुए दिली सरकार ने सभी स्कूलों के क्लास नौवी और ग्यार वी के स्टुडेंट के एक्जाम कैंसल करने का फैसला लिया है गुरवा को डिप्टी सी एम मनेश शि बादार्वी में प्रमोट किये जाएंगे अगे कि कि फ्रंट्टाइंड वर्कर्स को पहले देश सेकंड डॉस वेक्सिनेशन के नई गाइडाइन 21 जून से लागू हो रही है और केंद्र सरकार ने राज्ये को सला दी है कि वह पहले हेल्थ केर वर्कर्स और पंजाब केसी से एक नज़र आज से शराब की होगी होम डिलिवरी राजधाने दिल्ली में शराब के शौकिनों के लिए अच्छी खबर है दिल्ली में शुकरवा से शराब की होम डिलिवरी शुरू हो जाएगी लोग अब घर बैठे मोबाइल एप और वेबसाइट के बच्चों में कोरोना के इलाज के नई नई गाइडलाइन्स हलके संक्रमन वाले बच्चों के इलाज में स्टेयोराइट्स के इस्तमाल को मना ही बच्चों को मास पहनने को भी लेकर दिये गए सुझाब क्या रेमडी विजर दी जा सकती है कि इस सरगार की ओर से जारिक आइलेंड में साफ कहा गया है कि संक्रमन वाले बच्चों को एंटी वायरल रेमडी विजर नहीं दी जाएगी स्वास सेवा महादिशालय ने कहा कि 3-18 साल दगे बच्चों में इसका इस्तमाल से सफलता मिलने के प्राप आकड़े उपलब्द नहीं है इसलिए इसके उपयोग से बचा जाना चाहिए क्यास्टोराइट का उपयोग किया जा सकता है DGHS ने केवल अस्पताले भरती गंभीर और अत्यान गंभीर मामलों के बच्चों के इलाज के कडी निगरानी के तहस्टोराइट दवाओ का इस्तमाल करने का सुझाब दिया है स्वास कर्मियों को टीके की दूसरी खुराग देने के लिए राज्ये पहले ही योजना बनाए केंद ने कहा केन सरकाने स्वास कर्मियों अग्री मोर्चे पर कालिकृत कर्मियों के टीका करण के निमसर खास और पर दूसरी खुरा के मामले को गंभी चिंता करार देते हुए राज्य और केंद शासित प्रदेशों को ब्रस्वतिवार को सला दी कि प्राथमिक्ता वाले समू को दूसरी खुरत दिने पर ध्यान के इन्दितब्ब करें और इसके लिए प्रभाववकार योजनाये बनाए बाबारामदेवी लगाएंगे टीका, यो म siè अधना करोना करोना का टीका लगवाएंगे इसके साथ ही बीते कई दिनों से एलोपेथिक चिक्त साब पद्दती और डॉक्टर देव टू के समान होते हैं चार मंजिला इमारत गिरने से 11 लोगों की मौत मुंबई में बुद्वार को पूरे दिन बारिश के बाद मालवानी इलाके में एक चार मंजिला इमारत रात 11 दस बजे ढहकर दूसरी इमारत पर गरगई हाथसे में के बाद मलवे में 18 लोग निकाल कि इम्रान की पूर एडवाइजर ने लाइट इवी शो के दौरान सांसत को मारा थपड़ पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इम्रान के पूर स्पैशल असिस्टेंड और वर्तमान में पंजाब प्रांद के सीम सलाकार फिर आशिक आवान की फिर सुर्खियों में है में पहुंची थी इसने पाकिस्तानी पीपल्स पार्टी के सांसर कादिर खान भी मौजू थे कादिर ने पिछले दिनों हुए एक ट्रेन एकस्टेंड में 67 लोग के मारें जाने और देश में बिजली की भारी की लत का जिक्र किया तो अचानक भड़क उठी उन्होंने ला संयुत राष्ट ब्यूरोक्रेसी की कमान भारती विदेश सेवा अधिकार नागराज नाइडू संयुत राष्ट में शेफ डी कैबिनेट न्यूप्त किये गए हैं विदेश मंत्री एस जैशंकर ने कुवेट के प्रधान मंती शेख साहब खालिद हमाद अलसा सबाह से मुलकात की और दोनों देशों के भी सांजिदारिक को उचायों पर ले जाने की उनकी प्रभलित्ता को सहना की पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीरे विदानसवा चुनाव 25 जुलाई को पिछले साल पाकिस्तान ने गिलगिट बालिस्तान में विदानसवा चुनाव करा रहा था पीओके में 33 और कश्मीरी प्रवाचियों के लिए 12 सहिद विधान सभा के 45 प्रतिनिद्यों को चुनने के लिए होगा चुनाव ये थी आज की दिनबर की ख़बरे ऐसे ही तमाम अप्रेट्स का जुढने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और हाँ नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं